पत्नी समेत चौदह लोग सवार थे। जैसे ही आज दोपहर में यह खबर आई, फौरन वायुसेना ने इस दुर्घटना की जाँच के आदेश दे दिए हैं। हालाँकि अभी सीडीएस जनरल रावत के बारे में कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इस मामले में नजदीकी से नजर रखे हुए हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को इस बारे में जानकारी दे दी है और अब रक्षा मंत्री कल संसद में इस दुर्घटना के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। इस बीच तमाम राजनीतिक दल के नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों समेत देश भर में लोग सीडीएस की सलामती का, सलामती की दुआ कर रहे हैं। घटनास्थल पर लगातार राहत और बचाव का काम चल रहा है। हेलीकॉप्टर में दोनों पायलट समेत सीडीएस के PSO brigadier LS Lidder, lieutenant colonel Harjinder Singh, Naik Gursewak Singh, Naik Jitendra Kumar, lance Naik Vivek Kumar और लांस नायक बी साई तेजा मौजूद थे। और हम आपको एक एनिमेशन के जरिए समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर वायुसेना का विमान कैसे क्रैश हुआ है। ये एक एनिमेशन के जरिए समझाने की कोशिश की जा रही है कि जो सीडीएस बिपिन रावत को जिस हेलीकॉप्टर में सवार थे वो कैसे क्रैश हुआ है कुन्नूर की पहाड़ियों में। वायुसेना ने दुर्घटना की जाँच के आदेश दे दिए, लेकिन जाँच की रिपोर्ट अभी आनी बाकी है और आप एक एनिमेशन के जरिए समझने की कोशिश की जा रही है कि आखिर जो दुर्घटना हुई है वो कैसी हुई है, क्या परिस्थितियाँ रही हैं, क्या मौसम की खराबी रही है या फिर तकनीकी कोई समस्या रही है या फिर कोई और समस्या रही है, उसकी, उसको एनिमेशन के सहारे समझने की कोशिश की जा रही है। और विमान में कुल चौदह लोग सवार थे। सीडीएस जनरल रावत का विमान क्रैश होने की सूचना मिलने के बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज दिल्ली स्थित जनरल रावत के घर पहुँचे और उनके परिजन से मुलाकात की। जनरल रावत को 2020 को देश का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किया गया था। इससे पहले वो थल सेना के प्रमुख थे। इसके अलावा रक्षा मंत्री ने वायुसेना प्रमुख को हादसे की जगह पहुँचने के लिए कहा। और इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक ट्वीट आया है कि general Bipin Rawat chief of defence staff CDS was an visit of defence service staff college Wellington to address the faculty and student officers of the staff course today. Indian air force ने जानकारी दी है ट्वीट के माध्यम से कि सीडीएस बिपिन रावत का जो आज का कार्यक्रम था वो कहाँ जा रहे थे और अचानक उनका जो हेलीकॉप्टर है वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया। उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी है। इंडियन एयरफोर्स के ये आधिकारिक ट्विटर हैंडल है। उन्होंने कहा कि Bipin Rawat chief of defence staff was an visit to defence service staff college Wellington to address the faculty and student. वो इस कार्यक्रम में शामिल होने जा रहे थे। उनके साथ चौदह लोग और सवार थे।
लेकिन अचानक कुन्नूर कुन्नूर में उनका जो हेलीकॉप्टर है वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया और इसके साथ साथ M I seventeen V five helicopter जो है जिस पे वो सवार थे वो क्रैश हुआ। वायुसेना ने इसके जांच के आदेश दिए हैं, लेकिन अभी बहुत कुछ जानकारी निकल के नहीं आई है। इसके अलावा army chief M S Naravane भी सीडीएस जनरल बिपिन रावत के घर पहुंचे और उन्होंने परिजनों से मुलाकात की। और एक और ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी जा रही है, with deep regret it has now been ascertained that General Bipin Rawat, Mister Madhulika Rawat and 11 other person on board have died in the unfortunate accident.